किसी एक प्रोजेक्ट के शुरू होने से कैसे इज अब डूइंग बिजनेस भी बढ़ती है और साथ साथ इज अब लिविंग भी कैसे बढ़ती है इसका ये उत्तम उदारण है अभी मुझे जिन चार-पाच भाई बहनों से बात करने का मोका मिला और वो अपने अनुभव को जिस परकार से बयाँ करते थे चाहे वो तीर्थी आत्रा की कलपना हो चाहे वेहिकल को कम से कम नुक्सान होने की चर्चा हो चाहे समय बचाने की चर्चा हो चाहे खेती में जो उत्तमादन होता है उसकी बरबादी को बचाने का विशे हो फ्रेज फ्रूट वेजी वेटेबल सुरक जैसे मार्केट तक पहुंचाने का इतने बढ़िया तरीके से सभी साथ्यों ने एक प्रकार से इसके जितने आयाम है उसको हमारे सामने प्रस्तूत किया और उसके कारण व्यापार में जो सुवीदा बढ़ेगी भहुत सारी स्पीड बढ़ जाएगी मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही खुशी का माहोल है व्यापारी कारोबारी हो कर्मचारी हो स्रमीग हो किसान हो स्टूडेंस हो हर किसी को इस बहतरीन कनेक्टिविटे का लाभ होने वाला है जब अपनों के बीच जब अपनों के बीच की दुनिया कम होती है तो मन को भी बहुत संतोष मिलता है आज एक तज़स है गुजरात के लोगों को दिपावली के त्योहार का ये बहुत बड़ा उपहार भी मिल रहा है खुशी के इस अवसर पर उपस्तित गुजरात के मुख्यमंत्री स्रीमान वीजय रुपानी जी केंद्र सरकार में मेरे मंत्रि मंडल के साथी भाई मन्सुग भाई मांडविया जी भारतिये जनता पार्टी के गुजरात प्रदेश के अध्यक्ष और साउसद में मेरे साथी त्रिमान सियार पाटिल जी गुजरात सरकार के सभी मंत्रिगण, साउसदगण, विधायगण, अन्य सभी जन प्रतिनिधी और अलग-अलग स्थान पर विशाल संग्या में इकटे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों आज गोगा और हजीरा के बीच रोपेक सेवा शुरू होने से सवराष्ट और दक्षिन गुजरात दोनों ही छेत्रों के लोगों का बर्सों का सपना पूरा हुआ है बर्सों का इंतजार समाप्त हुआ है हजीरा में आज नए टर्मिनल का भी लोकारपन किया गया है बावनगर और सुरत के बीच सापित हुए इस नए समुद्री संकर्प संपर्क के लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाई अनेक अनेक शुपकावना है साथियों इस सेवा से गोगा और हजीरा के बीच अभी जो सड़क की दुरी पोने चार सो किलोमेटर की है वो समंदर के रास्ते तरफ नब्बे किलोमेटर रह जाएगी यानि जिस दुरी को कवर कर रहे मैं दस से बारा घंटे का समय लगता था अब उस सफर में सिरफ तीन चार घंटे ही लगा करेंगे ये समय तो बचाएगा ही आपका खर्च भी कम होगा इसके अलावा सड़क से जो ट्राफिक कम होगा वो प्रदूशन कम करने में भी मदद करेगा जेसा यह भी बताया गया साल भर में यह अकड़ा अपने आप में बहुत बड़ा अकड़ा है साल भर में करीब असी हजार यात्री यहने असी हजार यात्री गाड़ियां कार करीब करीब तीस हजार ट्रक इस नई सेवा का लाब ले सकेंगे सोचिए कितना ज़्यादा पैट्रोल डिजल की भी बचत होगी साथियों सबसे बड़ी बात यह है कि गुजरात के एक बड़े व्यापारिक सेंटर के साथ सवराश्ट्र की ये कनेक्टिविटी इस ख्षेत्र के जीवन को बदलने वाली है अब सवराश्ट्र के किसानों और प्रसुपालकों को फल, सबजी और दूद सूरत पहुचाने में ज़्यादा आसानी होगी सड़क के रास्ते पहले फल, सबजी दूद जैसी चीजें इतना लंबा समय होने के कारण और ट्रक के अंदर उठापटक रहती है तो काफी कुछ नुक्षान भी होता है खास करके सबजी को, फलों को काफी नुक्षान होता है ये सब बंद हो जाएगा अब समंदर के रास्ते पशुपालकों और किसानों के उत्पात और तेजी से जादा सुरक्षित तरीके से बाजार तक पहुँच पाएंगे इसी तरह सूरत में व्यापार, कारोबार करने वाले साथियों और स्रमिक साथियों के लिए भी आना जाना और ट्रांस्पोर्रेशन बहुत आसान और सस्ता हो जाएगा साथियों गुजरात में रोपैक्स फेरी सेवा ऐसी सुभीधाओं का विकास करने में बहुत लोगों का स्रम लगा है ये ऐसे आसानी से नहीं हुआ है इसको करने में कई कठीना यहां आई रास्ते में कई चुनोतिया आई इन प्रोजेक्ट के साथ मैं बहुत पहले से जुड़ा हुआ हूँ और उसके कारण मुझे उन सभी समस्याओं की बहुत जानकारिया है कैसी कैसी मुसीबतों से रास्ते निकालने पड़ते थे कभी कभी तो लगता रधाब ये कर पाएंगे रही कर पाएंगे क्योंकि हम लोगों के लिए नाया अनुभवता गुजरात में तो और मैंने इस सारी चीजों को देखाए हैं और इसलिए इसके लिए जो मेहनत की है वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं उन तमाम एंजिनियर्स का स्रमिकों का मैं आज विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ जो हिम्मत के साथ डटे रहें और आज इस सपने को साकार करके दिखा दे रहे हैं आज वो परिश्रम वहिम्मत लाखों गुजरातियों के लिए नई सुविधा लेकर आई है नई आउसर लेकर के आई है साथियों गुजरात के पास समुद्री व्यापार कारोबार की एक समुरुद्ध विरासत रही है अभी मन्सुख भाई सेंकड़ों हजारों साल की तवारिक बता रहे थे कि कैसे कैसे हम समुद्री की व्यापार से जुड़े हुए थे गुजरात ने जिस तरह बीते दो दश्रकों में अपने समुद्री सामर्थ को समचते हुए पोर्ट लेड डेवलेप्मेंट को रपात्विकता दी है वो हर गुजरात के लिए गवरों का विशय है इस दोरान गुजरात के कोस्टल इलाकों में इन्फास्रक्चर और डेवलेप्मेंट के दूसरे प्रोजेक्टों पर विशेष ध्यान दिया है राज्य में शिप बिल्डिंग पॉलिसी बनाना हो शिप बिल्डिंग पार्क बनाना हो या स्पेशलाइज टर्मिनल का निर्मान हर इन्फास्रक्चर को प्रात्विकता दी गई है जैसे दहज में सॉलीड कार्गो केमिकल और एलेंजी टर्मिनल और मुद्रा में कोल टर्मिनल इसके साथ ही वेशल ट्राफिक मैनेजमेंट सिस्टीम और ग्राउन ब्रेकिंग कनेक्टिमीटी प्रोजेक्ट को भी हमने पूरी तरह बढ़ावा दिया है ऐसे ही प्रयासों से गुजरात के पौर्ट सेक्टर को नई दिशा मिली है साथियों सिर्फ पौर्ट में फीजिकल इंफरस्ट्रेक्टर का निर्मानी नहीं बलकि उन पौर्ट के आसपास रहने वाले साथियों का जीवन भी आसान हो इसके लिए भी काम किया गया है कोस्टल एरिया का पूरा इको सिस्टिम ही आधुनिक हो उस पर हमने अपना ध्यान के इंद्रित किया है चाहे वो सागर खेडू जैसे हमारी मिशन मोड योजना हो या फिर सिपिंग इंडस्टि के स्थानी विवाओं का स्किल डवलप्मेंट करके उन्हें रोजगार देना हो गुजरात में पौर्ट लेट डवलप्मेंट का दायरा बहुत बड़ा रहा है सरकार ने कोस्टल एरिया में हर प्रकार की बुन्यादी सुविधाओं का विकास सुनिश्चित किया है साथियो ऐसे ही प्रयाशों का परिणाम है कि गुजरात आज एक प्रकार से भारत के समुद्री द्वार के रुप में स्थापिध हुआ है गेटवे बन रहा है गेटवे अप प्रस्परिटी बीते दो दसकों में पारमपारीक बंदर गहाप संचालन से लेक निकल कर एकी कुरुत कॉम्प्रिहेंसिव का एक अनूठा मोडेल गुजरात में लागू किया गया है इमोडेल आज एक बेंचमार के रूप में विक्सित हुआ है आज मुद्रा भारत का सबसे बड़ा बहु देशिय बंदरगा और सिक्का सबसे बड़ा बंदी बंदरगा है इनी प्रयासों का नतीजा है कि गुजरात के बंदरगा देश के प्रमूग समूदरी केंदरों के रूप में उभरे हैं पिछले वर्ष देश के कुल समूदरी व्यापार में से 40% से ज़्यादा की हिस्सेदारी गुजरात के बंदरगाहों के रही है ये शायद गुजरात के लोगों को भी आज मैं पहली बार बता रहा हूँ साथियों आज गुजरात में समूदरी कारोबार से उससे जुड़े इंफासरक्टर को और कैपेसिटी बिलिंग पर तेजी से काम चल रहा है जैसे गुजरात, मेरिटाइम कलस्टर, गुजरात, समूदरी विश्वविदायले, मेरिटाइम उनिवर्सिटी भावनगर में, दुनिया का पहला, सी एंजी टर्विलल, ऐसी अनेक सुविदाये, गुजरात में तयार हो रही है गिप सिटी में बनने वाला गुजरात मेरिटाइम कलस्टर, बंदर गाहों से लेकर सी बेज लोजिस्टिक को एड्रेस करने वाला एक समर्पित तंत्र होगा ये कलस्टर, एक प्रकार से सरकार, उद्योग और सिक्षन समस्तानों के बीच के सहयोग को बल देगा इस से, इस सेक्टर में, वैल्यू एडिशन में भी बहुत बदी मदद मिलेगी साथियों, बीते वर्षों में, दहेज में, भारत का पहला रासायनिक टर्मिनल बना पहला LNG टर्मिनल बना अब भावनगर पोड पर दुनिया का पहला CNG टर्मिनल सापिर होने जा रहा है CNG टर्मिनल के अलावा भावनगर बंदरगापर रोरो टर्मिनल, लिक्विड कार्गो टर्मिनल और कंटेनर टर्मिनल जैसी सुविधाय भी तैयार की जा रही है इन नए टर्मिनलों के जूनने से भावनगर बंदरगापर की समता कई गुणा बढ़ जाएगी साथियों सरकार का प्रयास गोगा दहेज के बीच फेरीवी सर्विस को भी जल्द से फिर सुरू करने का है इस प्रोजेक के सामने प्रकृती से जुड़ी अनेक चुनोतियां सामने आके खड़ी हुई है उन्हें आधुनिक टेक्नलोलोजी के मादम से दूर करने का प्रयास किया जा रहा है मुझे उमीद है गोगा और दहेज के लोग जल्द ही इस सुविदा का लाब फिर ले पाएंगे साथियों समुद्री व्यापार कारोबार के लिए एक्सपर्ट तयार हो एक ट्रेंड मेंट पावर हो इसके लिए गुजरात में मेरिटाइम युनिवर्सिटी बहुत बड़ा सेंटर है इस सेक्टर से जुड़ी आवश्रक्ताओं के लिए प्रोफेशनल एजुकेशन देने वाला एदेश का पहला सौंस्तान है आज यहां समुद्री कानून और अंतराष्टे व्यापार कानूनी की पढ़ाई से लेकर मेरिटाइम मेनेजमेंट, सीपिंग, लॉजिस्टिक उसमें भी MBA तक की सुविदा मोजुद है युनिवर्सिटी के अलावा लोथल में जिसका अभी मन्सुक वे ने थोड़ा उलेक किया था लोथल में देश की समुद्री विरासत को संजोने वाला पहला नेशनल म्यूजियम बनाने की दिशा में भी काम चल रहा है साथियों आज की रोपैक्स फेरी सेवा हो या फिर कुछ दिन पहले शुरू की हुई की सीप्लेन जैसी सुविदा इससे वाटर रिसोर्सिज बेज एकोनोमी को बहुत गती मिल रही है और आप देखिए जल थल नब तीनों में इन दिनों गुजरात ने बहुत बड़ा जंप लगाया है कुछ दिन पहले मुझे मोका मिला गिरनार में रौफे के लोकारपन का वो टूरिजम को भी बल देगा यातियों को सुविदा बढ़ाएगा और नब में जाने का एक नया रास्ता देगा उसके बाद मुझे सी प्लेन का मोका मिला एक जगा एक से पानी से उड़ना दूसरी जगा पर पानी में उतरना और आज समंदर के अंदर पानी के माध्यम से प्रवास करना यानि एक साथ कितनी पकार की गती बढ़ने वाली है इसका आप भली भातियंदार लगा सकते हैं साथियों जब समंदर की बात आती है पानी की बात आती है तो इसका विस्तार मचली से जुड़े व्यापार कारुबार से लेकर सी भीड की खेती से लेकर वोटर, ट्रांस्पोर्ट और टुरिजम तक है बीते वर्षों में देश में ब्ल्यू एकोनामी को ससकत करने के लिए भी गंभीर प्यास किये गए हैं पहले ओसन एकोनामी की बात होती थी और आज हम ब्ल्यू एकोनामी की भी बात कर रहे हैं साथियों समूद्री किनारे के पूरे एकके सिस्टिम को और मचवारे साथियों की मदद के लिए भी बीते वर्षों में अनेक योजनाय बनाई गई हैं चाहे आधुनिक ट्रॉलर्स के लिए मचवारों को आर्थिक मदद हो या फिर मौसम और समूद्री रास्तों की सही जानकारी देने वाली नेविगेशन सिस्टिम हो मचवारों की सुरक्षा और समूरुद्धी यह हमारी प्राफ्विक्ता है हाल में मचली से जुड़े व्यापार को बढ़ावा देने के लिए प्रदान मंत्री मच्य संपदा योजनाभी शुरू की गई है इसके तहट आने वाले वर्षों में फिसरी से जुड़े एक इन्फा सक्टर पर बीस हजार करोड रुपिये खर्च की जाएंगे इसका बहुत बड़ा लाप गुजरात के लाखो मच्वारे परिवारों को होगा देश की ब्लू एकोनामी को होगा साथियों आज देश भर की समुद्री सीमा में पॉट्स की केपेसिटी को भी बढ़ाये जा रहा है और नए पॉट्स का भी निर्मान तेजी से चल रहा है देश के पास करीब 21,000 किलोमेटर का जो जलमार्ग है वो देश के विकास में अधिक से अधिक कैसे काम आए इसके लिए प्रयास किये जा रहा है सागर माला प्रोजेक्ट के तहट आज देश भर में 500 से जादा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है लाखों करोड रुपिय के इन प्रोजेक्ट में से अनेक पूरे भी हो चुके हैं चात्यों समुद्री जलमार्ग हो या फिर नदी जलमार्ग भारत के पास संसाधन भी रहे हैं और एक्सपर्टाइज की भी कोई कमी नहीं रही है ये भी तय है कि जलमार्ग से होने वाला ट्रांस्पोर्टेशन सडक और रेलमार्ग से कई गुना सस्ता पड़ता है और परियावरण को भी कम से कम नुक्सान होता है फिर भी इस दिशा में एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ 2014 के बाद ही काम हो पाया है ये नदियां, ये समंदर, ये मोधी प्रधान मंद्र बनने के बाद नहीं आया है ये था लेकिन वो द्रश्टी नहीं थी जो 2014 के बाद आज देश अनुभव कर रहा है आज देश भर की नदियों में जो इंलेंड वाटर बेज़ पर काम चल रहा है उससे कई लेंड लॉक राज्यों को समंदर से जोड़ा जा रहा है आज बंगाल की खाडी में हिंद माचागर में अपनी क्षमताओं को हम अभूत पुर्वा रूप से विक्सित कर रहे हैं देश का समुद्री हिस्सा आत्म निर्भर भारत का एक एहम हिस्सा बनकर उबरे इसके लिए निरंतर काम चल रहा है सरकार के इन प्रयासों को गती देने के लिए एक और बड़ा कदम उठाये जा रहा है अब मिनिस्ट्री आफ शिपिंग का भी नाम बदला जा रहा है अब यह मंत्रा है मिनिस्ट्री आफ पोर्ट शिपिंग एन वाटर बेइच के नाम से जाना जाएगा उसका विस्तार किया जा रहा है विक्षित अर्थिववस्ताओं में जादातर जगों पर शिपिंग मंत्राले ही पोर्ट्स और वाटर वेज का भी दाईत्व संभालता है भारत में शिपिंग मंत्राले पोर्ट्स और वाटर वेज से जोड़ी काफी कारियों को करता रहा है अम नाम में अधिक्स पस्टता आने से काम में भी अधिक्स पस्टता आ जाएगी साथियों आत्म निर्भर भारत में ब्ल्यू एकोनामी की हिस्सेदारी को मजबूत करने के लिए समुत्र से जुड़े लॉजिस्टिक्स को मजबूत करना बहुत जरूरत है यह इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारी अर्थे वबस्ता पर लोजिस्टिक्ट पर होने वाले खर्च का प्रभाव जादा है यानि सामान को देश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में ले जाने पर और दूसरे देशों की अप्यक्षा हमारे देश में आज भी खर्च जादा होता है वोटर टांस्पोर्ट से कॉस्ट अब लोजिस्टिक्स उसको बहुत कम किया जा सकता है इसलिए हमारा फोकस एक ऐसे इकोसिस्टिम को बनाने का है जहां कारगो की सिंबलेस मुमेंट सुनिशित हो सके है आज एक बहतरीन इंफर सक्टर के साथ साथ बहतर मेरिटाइम लोजिस्टिक्स के लिए सिंगल विंडो सिस्टिम पर भी हम काम करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं उसकी तैयारिया चल रही है साथियों लोजिस्टिक्स पर होने वाले खर्च को कम करने के लिए अब देश मल्टी मोडल कनेक्टिविटी की दिशा में एक बहुती होलिस्टिक व्यू के साथ और दिर्ग कालिन सोच के साथ आगे बढ़ रहा है कोशिज यह है कि रोड, रेल, एर और स्टिपिंग जैसे इंफरस्टिक्टर की आपस में कनेक्टिविटी भी बहतर हो और उसमें जो साइलोज आते हैं उनको भी दूर किया जा सके देश में मल्टी मोडल लोजिस्टिक पार्स का निर्मान भी किया जा रहा है और देश के भीतर ही नहीं बलकि अपनी पडोजी देशों के साथ भी मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विकास के लिए मिलकर काम हो रहा है मुझे विश्वात है कि इन तमाम प्रयासों से हम अपनी लोजिस्टिक कौस को बहुत कम कर पाने में सफल हो जाएंगे लोजिस्टिक की कीमत को काबू में रखने के लिए हो जो प्रैत्ण हो रहे हैं इनी प्रयासों से अर्थ ववस्ता को भी नई गती मिलेगी सात्यों त्योहारों के इस समय में खरीदारी भी खुब हो रही है इस खरीदारी के समय मैं जरा सूरत के लोगों से थोड़ा आगरे करूंगा क्योंकि उनको तो दुनिया में जाना आने का बड़ा रूटीन होता है यह वोकल फॉर लोकल का मंत्र भूलना नहीं है वोकल फॉर लोकल और मैंने देखा है को लोगों को लगता है कि दिये खरीद लिए तो मतलब हम आत्मिंदिर पर जी नहीं हर चीज में ध्यान देना है वरना इन दिनों सरब दिये कोई अच्छी बात है लेकिन आप अगर खुद देखोगे अपने शरीर पे अपने घर में इतनी चीजे बहर की होगी जो हमारे देश के लोग बनाते हैं हमारे छोटे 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 लोग बनाते हैं हम उनको क्यों अफसर न देए देश को आगे बढ़ाना है न दोस्तो तो उसके लिए हमारे छोटे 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 लोगों को छोटे छोटे वापारियों को छोटे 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 कारीगारों को छोटे छोटे कलाकारों को गाउं की हमारी बहनों को वेजो चीजे बनाती है अनेक प्रकार की चीज़े बनाती है एक बार लेकर के देखिये तो सही और गर्वसे दुनिया को बताईए यह हमारे गाउं के लोगों ने बनाया हमारे जीले के लोगों ने बनाया हमारे देश के लोगों ने बनाया देखिया आपका भी सिना चोड़ा हो जाएगा दिवाली मनाने का बजा और आए जागा इसलिए वोकल फोर लोकल वोकल फोर लोकल कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे देश आजादी के पचरत साल मनाने वाला है तब तक ये मंत्र हमारे जीवन का मंत्र बना जाया है हमारे परिवार का मंत्र बन जाया हमारे घर के हर व्यक्ति के बन ये भाव पैदा हो इस पर हमारा बल होना चाहिए और इसलिए ये दिवाली ये दिवाली वोकल फर लोकल का एक टर्निंग पॉइंट बन जा है मैं मेरे गुजरात के भाई और बहनों से जरा हक से भी मांग सकता हूँ और मुझे पता है कि आप कभी निराश नहीं करोगे अब ननलाल भी बता रहे थे न कि आपने बहुत पहले मुझे कहा था मैंने इसको लागू किया देखिए मुझे कितना संतोष हुआ कि कभी ननलाल जी को एक बात बताई होगी जो उन्होंने सुनी होगी उन्होंने आज उसको लागू कर दिया आप भी सब मेरे लिए तो हर कोई ननलाल है आईए हम मेहनत करें मेरे देश के गरीबों के लिए कुछ करें दिवाली मनाए उनके घर में भी दिवाली मनें दिया जलाए गरीब के घर में भी दिया जलाए भोकल फर लोकल के मंत्र को और आगे बढ़ाए मुझे भी स्वास है कि कुरोना के इस समय में आप सब भी पूरी सावधानी के साथ त्योहारों को मनाएंगे क्योंकि आपकी रक्षा वो भी देश की ही रक्षा है मेरे प्यारे भाईयों भहनों पूरे देश के सबी नाकरिक भाईयों भहनों को मैं आने वाली दिनों में धनतरस हो दिपावली हो गुजरात के लिए लिए नया वर्ष आएगा हर बात के लिए हर तोहार के लिए बहुत बहुत शुब कामना ही देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद